Hello friends, welcome to my YouTube channel Unity Classes. मैं हूं अमरजीत और फ्रेंड्स इस वीडियो में हम बात करेंगे daily current affairs के बारे में। और आज जो है वो है 26 मार्च। तो 26 मार्च के जो भी इंपॉर्टेंट current affairs होंगे उसके बारे में हम डिस्कशन करेंगे। तो आप जो है वीडियो के लास्ट तक बने रहिएगा। यदि आपको मेरा चैनल, मेरा वीडियो जो है आपको अच्छा लगे तो मेरे चैनल को लाइक, शेयर, सब्सक्राइब और दूसरों के पास शेयर जो है ज़रूर करिएगा। और ये जो current affairs है, जूनियर एडेड शिक्षक भर्ती या फिर यूपी टीजीटी पीजीटी या फिर इसके अलावा यूपी बीएड गवर्नमेंट एग्जाम के लिए जो एंट्रेंस एग्जाम होता है उसके लिए, या फिर यूपी एसएससी पीईटी या फिर इसके अलावा डीएसएसबी टीचिंग का जो हो गया, या फिर इसके अलावा एसएससी बैंक रेलवे, या फिर इसके अलावा जिस भी कॉम्पिटिटिव एग्जाम में current affairs पूछे जाते हैं उसके लिए ये जो सेशन है वीडियो वेरी इंपॉर्टेंट है, तो वीडियो के लास्ट तक बने रहेगा। और फ्रेंड्स यहाँ पर हम एक बात करना चाहेंगे कि आपको जो है आपको किसी भी बुक या फिर कोई भी टेस्ट सीरीज या फिर जो कुछ भी हो आपको पीडीएफ चाहिए तो आप जो है इस हमें व्हाट्सअप नंबर पे जो है आप व्हाट्सअप कर सकते हैं। ये आपको बुक जो प्रोवाइड किया जाएगा या फिर पीडीएफ प्रोवाइड किया जाएगा, ये आपको प्रोवाइड किया किया जाएगा फ्री ऑफ कॉस्ट। यहाँ पर जो है आपको किसी भी प्रकार का चार्ज या फिर किसी भी प्रकार का पेमेंट नहीं करना है। तो आप जो है इस नंबर से व्हाट्सअप हमें कर सकते हैं, या फिर ये जो कमेंट बॉक्स होगा, कमेंट बॉक्स में जो है व्हाट्सअप लिंक रहेगा, वहाँ से आप जो है डायरेक्ट ग्रुप से ग्रुप में जो है आप ज्वाइन कर सकते हैं। तो फ्रेंड्स आज के जो है हम यहाँ पर इंपॉर्टेंट current affairs के बारे में बात करेंगे। तो आपको यदि वीडियो अच्छा लगे तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब जरूर करिएगा। और एक बात बताना चाहते हैं कि वीडियो के आप लास्ट तक जरूर बने रहिएगा, बीच में जो है छोड़कर वीडियो मत जाइएगा, ज़्यादा टाइम नहीं लगेगा। यहाँ पर हम देखेंगे पहला क्वेश्चन कि एक मई 2021 से जो है मुख्यमंत्री चिरंजीवी योजना जो है किस राज्य में शुरुआत किया जाएगा। तो एक मई से जो है, एक मई 2021 से जो है मुख्यमंत्री चिरंजीवी योजना कौन से राज्य में शुरुआत किया जाएगा, तो इसका आंसर हो जाएगा राजस्थान। राजस्थान गवर्नमेंट जो है मुख्यमंत्री चिरंजीवी योजना ला रही है। और इसके बारे में हम देखेंगे तो ये जो चिरंजीवी योजना है, जैसे हमारे भारत सरकार का जो योजना है आयुष्मान भारत योजना, या फिर इसके अलावा जो अभी जो है राजस्थान में जो है कांग्रेस की गवर्नमेंट है, तो कांग्रेस से पहले जब बीजेपी की गवर्नमेंट थी तो वो लाई थी भामाशाह योजना, भामाशाह योजना। तो और ये जो वर्तमान गवर्नमेंट ला रही है, जो कि राजस्थान गवर्नमेंट के जो वहाँ के वर्तमान मुख्यमंत्री हैं अशोक गहलोत जी, उनके द्वारा लाया गया है चिरंजीवी योजना। तो ये जो चिरंजीवी योजना है, ये जो है आयुष्मान भारत योजना और भामाशाह योजना जो है, इन दोनों को मिलाकर जो है ये चिरंजीवी योजना जो है उसी के तरह जो है बनाया गया है। इसमें आपको मिलेगा पाँच लाख रुपए का चिकित्सा बीमा, और ये जो आपको बीमा मिलेगा, ये जो शुरुआत होगा एक अप्रैल, अर्थात आने वाला जो एक अप्रैल है, इससे जो है इस बीमा में जो है आपको आधार कार्ड या फिर जो कुछ भी हो आपको डॉक्यूमेंट्स जो है आपको लिंक कराना पड़ेगा। और ये जो योजना है एक मई 2021 से जो है इसका लाभ मिलना स्टार्ट हो जाएगा। तो मुख्यमंत्री चिरंजीवी योजना, तो यहाँ पर जो है मुख्यमंत्री चिरंजीवी योजना किस राज्य से संबंधित है, तो इसका आंसर हो जाएगा राजस्थान। फिर आगे यहाँ पर हम देखेंगे दूसरा क्वेश्चन, यहाँ पर दिया हुआ है कि bride of the forest, bride of the forest the untold story of ययाति डॉटर्स। तो यहाँ पर दिया हुआ है कि bride of the forest the untold story of Yayati daughters जो है ये नामक पुस्तक किसके द्वारा लिखी गई है? तो ये पुस्तक लिखी गई है माधवी एस महादेवन। तो यहाँ पर जो इसका आंसर हो जाएगा, यहाँ पर जो इसका आंसर होगा माधवी एस महादेवन, इनके द्वारा जो है bride of the forest the un the untold story of the Yayati daughters जो है इनके द्वारा लिखी गई है। फिर यहाँ पर हम तीसरा क्वेश्चन देखें, यहाँ पर दिया हुआ है कि रूस ने 18 देशों के साथ जो है, रूस जो है 18 देशों के साथ साथ जो है कितने, रूस ने जो है 18 देशों के, रूस जो है 18 देशों के जो है कितने उपग्रह को लॉन्च करेगा? तो इसका आंसर हो जाएगा 38। रूस जो है 18 देशों के 38 उपग्रहों को लॉन्च करेगा, तो यहाँ से इसका आंसर हो जाएगा 38। फिर यहाँ पर हम चौथा देखेंगे, यहाँ पर दिया हुआ है चौथा कि नागरिक विमानन महादे-, महानिदेशालय कार्यालय जो है, जिसे हम डी डी जी सी ए बोलते हैं, अंतर्राष्ट्रीय उड़ानों को रद्द कर दिया है। तो कोरोना के कारण जो है अंतर्राष्ट्रीय उड़ानें रद्द कर दी गई हैं, तो ये इसका आंसर हो जाएगा तीस अप्रैल तक। तीस अप्रैल तक जो भी अंतर्राष्ट्रीय उड़ानें थी, उड़ानें हैं उनको जो है डी जी सी ए द्वारा रद्द कर दी गई है, अर्थात स्थगित कर दी गई है। तीस तारीख तक कोई भी अंतर्राष्ट्रीय उड़ान नहीं होगा कोविड के जो बढ़ने के कारण। फिर यहाँ पर देखेंगे पांचवा कि बैगनी अंतर्राष्ट्रीय दिवस जो है ये मनाया जाता है। तो बैगनी अंतर्राष्ट्रीय दिवस जो है ये मनाया जाता है 26 मार्च को, अर्थात आज जो है वो है बैगनी अंतर्राष्ट्रीय दिवस। तो यहाँ से देख सकते हैं क्योंकि ये जो है अंतर्राष्ट्रीय दिवस है तो इम्पोर्टेंट है, बैगनी अंतर्राष्ट्रीय दिवस मनाया जाता है, तो ये मनाया जाता है 26 मार्च को। फिर हम यहाँ पर देखेंगे छठवां कि कौन सा देश जो है 26 मार्च अर्थात आज जो है कौन सा राज्य, कौन सा देश जो है वो अपनी स्वतंत्रता दिवस मना रहा है। तो इसका आंसर हो जाएगा बांग्लादेश। बांग्लादेश जो है आज जो है, तो यहाँ से हो जाएगा बांग्लादेश, इसका आंसर हो जाएगा बांग्लादेश। बांग्लादेश जो है आज जो है वो अपना स्वतंत्रता दिवस मनाया जा रहा है। तो द-, यहाँ पर जो है, यहाँ पर देखना है कि बांग्लादेश जो है वो 1971 ईस्वी में, 1971 ईस्वी में ये अपने आप को स्वतंत्र घोषित कर दिया गया था। वहाँ के जो वो एक्टिविस्ट थे जिनका ना, जिनका जो है अभी हाल ही में उनको स-, गांधी शांति, गांधी जी पुरस-, शांति पुरस्कार से जो है उन्हें नवाजा जाएगा। तो उस समय जो थे मुजीबर रहमान, उनका मु-, मुजीबुर रहमान कुछ करके इस तरीके से नाम था। तो वो जो थे बांग्लादेश को 1971 में जो है 26 मार्च 1971 को जो है आज़ाद घोषित कर दिए थे। बांग्लादेश जो है वो आज़ाद हो गया है। तो उस समय क्या हुआ था, उसके बाद जो है भारत और अरे सॉरी बांग्लादेश और पाकिस्तान से जो है मुक्ति युद्ध जो है उस समय प्रारंभ हो गया। और उसके युद्ध के प्रारंभ होने के कुछ दिन के बाद ही लगभग साल भर से कम ही दिन में जो है सोलह ता-, सोलह दिसंबर 1971 को जो है बांग्लादेश जो है वो आज़ाद हो गया। तो बांग्लादेश आज़ाद हुआ था 1971 को, लेकिन 16 दिसंबर 1971 को जो है बांग्लादेश आज़ाद हुआ, लेकिन जो बांग्लादेश स्वतंत्रता घोषित किया वो किया 26 मार्च 1971 को शेख मुजीबुर रहमान जी के द्वारा। तो और फिर शेख मुजीबुर रहमान जी हैं, इनको जो है स्वतंत्र होने के बाद जो बांग्लादेश का राष्ट्रपति भी बनाया गया। फिर उसके बाद जो है बांग्लादेश का जो है पीएम भी उनको बनाया गया और जो है उनको अभी हाल ही में जो है गांधी शांति पुरस्कार जो है उनको दिया जाएगा। फिर यहाँ पर हम देखेंगे आठवां क्वेश्चन, सॉरी यहाँ पर जो है सातवां क्वेश्चन, सातवां क्वेश्चन है कि प्रतिष्ठित व्यास सम्मान 2020 जो है, प्रतिष्ठित व्यास सम्मान जो है 2020 किसे दिया जाएगा? तो ये दिया जाएगा, दिए जाने की घोषणा की गई है प्रतिष्ठित व्यास सम्मान 2020, तो ये मिलेगा शरद पगारे, शरद पगारे जी को मिलेगा प्रतिष्ठित व्यास सम्मान 2020। इन ये जो हैं शरद पगारे जी, ये जो हैं ये लेखक हैं और इनकी जो लेखक है उपन्यास जो है पाटलिपुत्र की सामग्री जो है इस पर जो है इनको मिलेगा प्रतिष्ठित व्यास सम्मान शरद पगारे जी को। फिर यहाँ पर है आठवां, आठवां क्वेश्चन दिया हुआ है कि किस देश के, किस देश के रक्षा मंत्री जो हैं भारत दौरे पर आ रहे हैं। तो कौन सा देश है वहाँ के जो है रक्षा मंत्री जो है भारत दौरे पर आ रहे हैं? ये आ रहे हैं 25 से 27 मार्च, अर्थात आज जो है 26 मार्च है और बीते 25 जो है 25 से और 27 मार्च तक जो है ये भारत दौरे पर आ रहे हैं। किस देश के रक्षा मंत्री? तो इनका आंसर हो जाएगा कोरिया गणराज्य। कोरिया गणराज्य के जो रक्षा मंत्री हैं वो आए हैं भारत दौरे पर और ये रहेंगे भारत 25 से 27 मार्च तक। फिर आगे है यहाँ पर नौवां कि कोयला मंत्रालय ने, कोयला मंत्रालय जो है कितने खदानों की नीलामी की है? तो कोयला मंत्रालय जो है अभी हाल ही में सड़सठ खदानों की जो है नीलामी की है। और यहाँ पर हम बात करें कोयला मंत्री, तो ये मंत्री हैं श्री प्रहलाद जोशी जी, वर्तमान में जो गवर्नमेंट है सेंट्रल गवर्नमेंट, इनके जो है श्री प्रहलाद जी जो है कोल मिनिस्ट्री हैं, अर्थात कोयला मंत्रालय जो है इनके पास है। और कोयला मंत्रालय जो है सड़सठ खदानों को जो है वो नीलामी करेगा। फिर यहाँ पर है दसवां कि टोक्यो 2020 ओलंपिक जो है, टोक्यो 2020 ओलंपिक मशाल का आयोजन जो है ये जो किया जा रहा है जापान में किया जा रहा है, लेकिन जापान के जो है वो किस शहर में किया जा रहा है? तो ये जापान के जो है फुकुशिमा शहर में किया जा रहा है। तो यहाँ से इसका आंसर हो जाएगा फुकुशिमा। टोक्यो 2020 ओलंपिक मशाल का आयोजन जो है, मशाल का आयोजन जो है जापान के किस शहर में हो रहा है? तो ये हो रहा है फुकुशिमा। फिर आगे हम यहाँ पर देखेंगे सोलहवां क्वेश्चन, यहाँ पर दिया हुआ है कि महाराष्ट्र भूषण पुरस्कार जो है, महाराष्ट्र भूषण पुरस्कार 2020 जो है ये इससे जो है कौन सम्मानित होंगे, अर्थात जो है महाराष्ट्र भूषण 2020 का जो सम, पुरस्कार है वो किसे दिया जाएगा? तो ये दिया जाएगा आशा भोसले जी को। और आशा भोसले जी हैं ये जो भारत रत्न जिनको मिला था लता मंगेशकर जी, लता मंगेशकर जी, इनकी जो है ये बहन है आशा भोसले, तो इनको जो है महाराष्ट्र भूषण गवर्नमेंट जो है इनको 2020 के सम्मान से जो है सम्मानित करेगी। और इनकी जो अध्यक्षता की किए गए थे कि महाराष्ट्र भूषण सम्मान जो है इनको दिया जाए, तो इनकी अध्यक्षता जो है वहाँ के जो ए, सॉरी, महाराष्ट्र के जो सीएम हैं वर्तमान, उनके द्वारा जो है ये इसकी घोषणा की कि आशा भोसले जी को महाराष्ट्र भूषण 2020 का जो है सम्मान से पुरस्कार जो है वो दिया जाए। फिर यहाँ पर है कि बारहवां, यहाँ पर दिया हुआ है बारहवां कि Indira Gandhi memorial tulip garden जो है, Indira Gandhi memorial tulip garden जो है ये कहाँ पर स्थित है? तो ये स्थित है श्रीनगर में। श्रीनगर में जो है Indira Gandhi memorial tulip garden जो है ये श्रीनगर में स्थित है। और इसका पुराना नाम जो है, ये इनका पुराना नाम था सिराज बाग। 2008 में जो है Indira Gandhi memorial tulip garden जो है, जो कि वर्तमान में श्रीनगर में स्थित है, इनका पुराना नाम था सिराज बाग, जो जो है 2008 में जो है इसका निर्माण किया गया था, बना गया था। उसके बाद जो है इंदिरा गांधी मेमोरियल जो है ट्यूलिप गार्डन इसे कहा जाता है। और इसकी स्थापना जो हुई थी ये हुई थी 2008 में। और इसका जो सबसे इससे पहले जो इसका नाम हुआ करता था वो हुआ करता था सिराज बाग। सिराज बाग जो है ये नाम हुआ करता था। तो फ्रेंड्स आज के लिए बस इतना ही था। और यहाँ पर एक बताना, जो कोई भी यूपी से हो, यूपी से हो तो यूपी में जो है आज से, अर्थात यहाँ पर जो दिया था ये तीन दिन बाद जो दिया था, तो तीन दिन पहले की न्यूज़ है। तो आज से जो है जो कोई भी यूपी में, यूपी का रहने वाला हो, जो कोई भी आंगनबाड़ी भर्ती भरना चाहता है, जो कि 5300 पद हैं, वो जो है भर्ती भर सकता है। ये जो है आज से जो है ऑनलाइन हो जाएगा। तो आप जो है ऑफिशियल वेबसाइट जो है बाल विकास, ऑफिशियल वेबसाइट जो है वो है Bal Vikas, Bal Vikas dot U P dot N I C dot in पर जो है आप वहाँ से जाकर जो है ऑफिशियल वेबसाइट से आप जो है अपने ज़िले का जो है वो लिस्ट देख सकते हैं। और लिस्ट देखने के बाद जो है आप भर सकते हैं। और ये जो फॉर्म है ये केवल फीमेल के लिए है, ये जो फॉर्म है ये केवल फीमेल की है। तो जो कोई भी महिलाएँ फॉर्म भरना चाहती हैं आंगनबाड़ी की, वो जो है फॉर्म भर सकती हैं 2021 का, जो कि इसमें पद है 5300। और ये तीन दिन पहले का न्यूज़ था, तो आज से जो है, आज से जो है ये फॉर्म भरना स्टार्ट हो जाएगा। तो आप जो है वहाँ पर लिस्ट जो है इस विका, Bal Vikas dot U P dot N I C पर जो है ऑफिशियल वेबसाइट पर आप जाकर चेक कर सकते हैं। तो फ्रेंड्स आज के लिए बस इतना ही। यदि आपको वीडियो अच्छा लगे तो मेरे चैनल को लाइक शेयर सब्सक्राइब जरूर करिएगा। यदि जो कोई भी आपका क्यूरी हो कमेंट बॉक्स में मेरा व्हाट्सअप नंबर रहेगा, या फिर आपको किसी भी बुक का पीडीएफ चाहिए कमेंट बॉक्स में मेरा व्हाट्सअप ग्रुप रहेगा, वहाँ से आप ज्वाइन हो सकते हैं। तो आज के लिए बस इतना ही, मिलते हैं अगले नेक्स्ट वीडियो में। तब तक के लिए thank you, bye bye, take care, all the best. Thank you for listening, God bless you all, thank you.